दोस्तों, पंजाब और लखनऊ के बीच में आईपीएल का मैच नंबर जो 38 होने जा रहा है पंजाब के होम ग्राउंड में, उसको बहुत अच्छे से हम लोग इस वीडियो में कवर करके लेकर आए हैं। दोस्तों, जो कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइसेस हैं इस मैच में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। इसके अलावा अगर रबाडा और डिकॉक खेलते हैं तो हम लोगों को इनको स्मॉल लीग में पिक करना चाहिए या नहीं। इसके अलावा इस छप्पन करोड़ वाली लीग में जो बंदा दो करोड़ रुपए विन करेगा उसकी टीम के लिए स्पेशल प्लेयर कौन से हैं और कौन से सेक्शन से हमें कौन से प्लेयर्स लेने हैं और कौन से प्लेयर्स छोड़ने हैं और हमारे लिए स्मॉल लीग में रॉन्ग पिक कौन कौन से प्लेयर शामिल होंगे। दोस्तों आपको बता दूं, क्या शिखर धवन आपके लिए इस मैच में अगर प्ले कर रहे हैं तो क्या इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये सारा सीन मैं आपका एक मिनट के अंदर क्लियर कर दूंगा अगर आप इस 10 मिनट की वीडियो को पूरा देखोगे तो। तो अपनी जो टीम है वो आप एक मिनट के अंदर भी बना सकोगे स्मॉल लीग की। सिर्फ आप वीडियो को पूरा देखिए, बिना कहीं पर छोड़े हुए देखिए। और सबसे पहले आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि कोई भी मैच हो अगर आप उसकी फाइनल अपडेट नहीं पाओगे तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। तो फाइनल अपडेट फ्री गिव अवे की जानकारी पाने के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री में है। दोस्तों आज के मैच के लिए जो हमारे जीएल स्पेशल प्लेयर्स हैं, रबाडा, मैथ्यू शॉर्ट, रबाडा अगर प्ले करे तो, वैसे राहुल और कुणाल पांड्या। दोस्तों राहुल आज के मैच में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। Dhawan, Rabada, Sam Curran, Arshdeep, Nathan Leach, Prabhsimran Singh और लियाम लिविंगस्टन। केएल राहुल के अलावा दोस्तों आपको बता दूं हमारे पास Kyle Marsh, Krunal Pandya, Pooran, Stoinis और रवि बिश्नोई। रॉन्ग पिक में हमारी टीम से राहुल चहर और जो परक मुकुंद खेले थे और दीपक हुड्डा बहुत बुरा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो उन लोगों को हमने साइड में रखा है। इन दोनों टीमों के आपस में दो मुकाबले हुए, दोनों ने एक एक मुकाबला जीता। गाइज अगर मैं पंजाब की ग्राउंड की बात करूं, उनसठ डोमेस्टिक मुकाबले हो चुके हैं, कुछ बड़े स्कोर भी बने हैं। इस सीजन तीन मुकाबले हुए हैं यहाँ पर। इन तीनों मुकाबलों में एक चीज़ कॉमन है कि जो स्पिन और फास्ट बॉलिंग को विकेट मिले वो इक्वल मिले। दूसरी चीज़, हम जो प्रेम सिमरन सिंह है उनका इस ग्राउंड में थोड़ा सा प्लस पॉइंट है। बाकी दोस्तों हरप्रीत बरार को भी दो विकेट एक बारी में मिले हैं, अर्शदीप को एक बारी में तीन विकेट, राजा पक्सा अभी थोड़ा इंजर्ड है। गाइज अगर मैं बात करूं सारे मैचेज के अकॉर्डिंग 10 और 24 की रेशियो से विकेट्स गिरे हैं। अगर टेलीग्राम आपने नहीं ज्वाइन किया तो पहले नंबर पर आप टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। दोस्तों अगर मैं सबसे पहले लखनऊ की टीम के प्लेयर्स फाइंड करके आपको दूँ कि ये आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, ये आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, तो यहाँ से वीडियो काफ़ी ध्यान से देखना और लाइक करना। पहले अगर मैं बात करूं इस ग्राउंड की तो राहुल 11 इनिंग में 448 रन इस ग्राउंड में है इनका। डीकॉक का दो इनिंग में 112 अगर प्ले करेंगे तो इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं कि नहीं। बाकी स्टोइनिस भी एवरेज हैं, पूरन भी एवरेज हैं और अमित मिश्रा भी। दोस्तों ये इनके लास्ट सीजन के परफॉर्मर हैं। बाकी दोस्तों आपको बता दूं जब ये दोनों टीमें आपस में खेली थी तो डीकॉक चले थे सिर्फ एक मैच में छियालीस और कुणाल पांड्या चले थे, बाकी दीपक हुड्डा चले थे लेकिन उनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं है कि हम उनको पिक कर सकें। इसके अलावा सारे प्लेयर्स का एवरेज था, इवन राहुल का भी एक मैच में छः रन था। दोस्तों अगर मैं करंट टाइम की सिचुएशन और सारा सिनेरियो रिकॉर्ड वगैरह देखकर आपको बताऊँ स्मॉल लीग वाले नाम, तो देखिए सीधी सी बात है, K L Rahul, Kyle Marsh, Krunal Pandya, Nicholas Pooran, ये चार नाम स्मॉल लीग के लिए इधर से। Marcus Stoinis number of over bowling सही डालने लगे इसलिए, और रवि बिश्नोई फर्स्ट इनिंग हुई तो हम लोग आवेश खान और नवीन उल हक को भी लेने के बारे में सोच सकते हैं। वहीं दोस्तों बॉलिंग इन्फॉर्मेशन में कौन कितने ओवर डालता है, तीन ओवर आवेश खान ने डाले लास्ट मैच में, रवि बिश्नोई ने चार, मार्कस स्टोइनिस ने तीन, नवीन उल हक ने चार और दो ओवर डाले अमित मिश्रा ने, चार ओवर कुणाल पांड्या ने लास्ट वाले मैच में। दोस्तों इस मैं आपको बता दूं कौन स्टार्टिंग में डालता कौन डेथ में, तो डेथ में मार्कस स्टोइनिस और नवीन उल हक गए थे लास्ट टाइम, और नवीन उल हक कुणाल पांड्या स्टार्टिंग करे थे। बेंच में इनके मार्क वुड अगर फिट होते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, रोमारियो शेफर्ड, क्विंटन डिकॉक कोई जगह बनाता है तो उसके लिए टेलीग्राम है। बैटल को देख लीजिए, राहुल को दो बार रबाडा ने किया और एक बार राहुल चहर ने। अगर रबाडा खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रोल अदा करेंगे। सैम कुरन ने डिकॉक को एक बार, रबाडा ने एक बार निकोलस पूरन को भी आउट किया और राहुल चहर को भी एक बार, राहुल चहर ने मार्कस स्टोइनिस को एक बार आउट किया। अब मैं पंजाब की डिटेल से बात करूं उससे पहले डिटेल से आपको बताऊंगा कि आप लोग लॉस कहां से कवर करोगे। आप विजन इलेवन को डाउनलोड करिए, डेली पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे का लाभ उठाइए। विजन इलेवन में एक क्लिक में बहुत सारी लीग ज्वाइन करिए, पाँच सौ रुपये Signup बोनस के पाइए, इंस्टेंट विड्रॉल, स्मूथ इंटरफेस, हर एक चीज़ यहाँ पर ज़बरदस्त आपको मिल रही है। तो विजन का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर जल्दी से ज्वाइन करिए। दोस्तों अगर मैं बात करूँ player performance in the ground में, तो देखिए धवन का रिकॉर्ड अपने आप में ठीक है, सैम करन का रिकॉर्ड अच्छा है, और इसके अलावा दोस्तों ऋषि धवन थोड़ा ठीक नहीं, बाकी रबाडा और अर्शदीप इस ग्राउंड में एवरेज हैं, ये इनके लास्ट सीजन के परफॉर्मेंस हैं। वहीं दोस्तों बात करें जब ये दोनों टीमें आपस में खेली थी तो रबाडा एक मैच में चार विकेट चटकाए थे और राहुल चहर एक मैच में दो विकेट चटकाए थे। ऋषि धवन ने एक मैच में इक्कीस रन बनाया, शिखर धवन ने एक मैच में पाँच। बड़े नाम फ्लॉप हुए थे। दोस्तों अगर मैं पंजाब की टीम से सारे रिकॉर्ड्स को देखने के बाद, करंट फॉर्म को देखने के बाद, स्मॉल लीग के स्पेशल प्लेयर प्रेम सिमरन सिंह यहाँ पर तीन मैच हुए, दो में अच्छा योगदान रहा, हमने आपको दिखाया। मैथ्यू साठ कुछ ओवर बॉलिंग भी डालते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट है। लियाम लिविंगस्टन और सैम कुरन, ये चार नाम इधर से, और नाथन एलिस या रबाडा में से जो भी खेले वो, और अर्शदीप। दोस्तों जीतेश शर्मा को आप ट्राई कर सकते हो, राहुल चहर को आप फर्स्ट इनिंग में ट्राई करना। वैसे अगर मैं बात करूं विकेट्स की तो राहुल ने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात मैचों में सिर्फ दो विकेट लिए, तो ऐसे में हम इन पर रिस्क नहीं ले सकते हैं। दोस्तों बॉलिंग इन्फॉर्मेशन में यहाँ से दोस्तों आपको बता दूं सैम करन लास्ट वाले मैच में तीन ओवर, अर्शदीप चार ओवर, नाथन एलिस चार ओवर, एक ओवर मैथ्यू साठ, चार ओवर राहुल चहर, एक ओवर हरप्रीत बरार और लियाम लिविंगस्टन ने डाले दो ओवर। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन में मैथ्यू शॉर्ट और अर्शदीप ने स्टार्टिंग, नाथन एलिस और अर्शदीप ने डेथ में। बेंच में बहुत सारे नाम है, कोई जगह बनाएगा तो उसके लिए टेलीग्राम है। अब बैटल देखिए, शिखर धवन को आउट करने वालों में कुणाल पांड्या हैं, जयदेव उनादकट और रवि बिश्नोई हैं। सैम करन को किसी ने नहीं आउट किया और राजा पक्सा को एक बारी कुणाल पांड्या ने आउट किया। विजन इलेवन में आप ज्वाइन करोगे तो पाँच सौ रुपये Signup बोनस, दो सौ रुपये का अगर आप दो सॉरी दो सौ लीग अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो एक क्लिक में, सिर्फ आपको ऐसे एक बार ज्वाइन वाले बटन पर क्लिक करना होगा, आप दो सौ लीग ज्वाइन कर लोगे। विजन इलेवन में एक और प्लस पॉइंट है आप लोगों के लिए, जब आप अपने खेलने के लिए पहली बार पैसा ऐड करोगे तो तीन सौ निन्यानवे से लेकर चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बीच में कोई भी अमाउंट डालोगे और डिपॉजिट कोड फर्स्ट यूज करोगे तो हंड्रेड परसेंट कैशबैक मिलेगा। विजन इलेवन में दोस्तों आपको बता दूं जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है और इसकी टीम वगैरह रेगुलर मैं Telegram channel पर देता हूं। कैप्टन इस मैच में राहुल, लियाम लिविंगस्टन और सैम करन। धवन आते हैं, डिकॉक आते हैं तो उनके बारे में भी सोचा जाएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जीएल के लिए रबाड़ा, कुणाल पांड्या, मैथ्यू शॉर्ट और मार्कस स्टोइनिस। चलिए दोस्तों मैं आपको फाइनल dream11 टीम बनाकर दिखाता हूं। तो दोस्तों जो हमारे लिए इस मैच में स्मॉल लीग के बेहतर टीम हो सकती है वो मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराने वाला हूँ। दूसरी चीज़, ये टीम आप कहीं पर किसी भी एप्लीकेशन में उतार सकते हो अगर उस एप्लीकेशन के रूल चेंज ना हुए हैं, जैसे dream11 में रूल अलग है तो उसके लिए आप दूसरी टीम चुन सकते हो। फिलहाल मैं विकेट कीपर सेक्शन से प्रेम सिमरन सिंह और निकोलस पूरन को पिक कर रहा हूं। आपके पास जीतेश शर्मा या डिकॉक आते हैं तो उसके बारे में सोचा जाएगा। जीतेश शर्मा को जीएल में ट्राई करना। अगर धवन फिट होते हैं तो धवन को लेना, राहुल को लेना है, दीपक हुड्डा को साइड में रखना है, क्योंकि दोस्तों इनसे अच्छी इनको जो वन डाउन पर बैटिंग करा रहे हैं, अब ये लोग कुणाल पांड्या को करा रहे हैं। राजा पक्सा फिट होते हैं तो उनको लेना है और शाहरुख खान। या फिर दोस्तों हमें से कहीं से कंफर्मेशन मिल जाती है कि जो राजा पक्सा खेल रहे हैं या दीपक हुड्डा सही पोजीशन पे बैटिंग करेंगे तो मैं फिर दीपक हुड्डा को लूँगा। फिलहाल मैं राजा पक्सा को टीम में कंसीडर कर रहा हूँ टीम को बनाने के लिए, अगर वो फिट होते हैं तो। वैसे दीपक हुड्डा भी अगर वन डाउन करते हैं तो बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं, रिस्की ऑप्शन नहीं रहेंगे। Liam Livingstone, Marcus Stoinis, Sam Curran, ये तीन ऑप्शन ले लिए। अब प्रेम सिमरन सिंह और कुणाल पांड्या में एक चुनना होगा, काइल मार्श, मार्कस स्टोइनिस में से एक चुनना होगा। तो देखिए इस मैच में कुणाल पांड्या को तो लेके जाएंगे, काइल मार्श पे हम लोग थोड़ा सा रिस्क लेंगे। बॉलिंग में मार्क वुड फिट होते हैं या ये दोनों फिट होते हैं तो दोनों इंपॉर्टेंट नाम रहेंगे। वैसे सेफ साइड अर्शदीप है, रवि बिश्नोई है और जो अभी प्ले कर रहे हैं उनमें से हमारे लिए नाथन एलिस। अगर मैं बात करूं रबाड़ा, मार्क वुड, आवेश खान, ये मतलब अवेलेबिलिटी इनकी होती है तो इन सब की जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। कैप्टन राहुल और वाइस कैप्टन के रूप में लियाम लिविंगस्टन हम चुन रहे हैं। ये टीम का प्रीव्यू है। फाइनल टीम के लिए आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।